Hello friends, welcome back to a new video, new recipe जो बहुत ही healthy, full of proteins, iron और फाइबर है। हेल्दी खाइए और स्वस्थ रहिए। तो चलिए बनाते हैं suji के दो yummy नाश्ते। एक है नमकीन उपमा और दूसरा है मीठा suji mango halwa. Hello friends, हमारे चैनल को subscribe कीजिए और bell icon ज़रूर दबाइए। फ्रेंड्स, चलिए पहले हम उपमा के Ingredients देख लेते हैं। यह ½ cup suji है, एक छोटा onion चॉप किया हुआ है एकदम बारीक बारीक, कुछ कड़ी पत्ते हैं, एक फाइनली चॉप्ड हरी मिर्ची है। यहाँ पर फ्रेश धनिया ली हुई है, एक टमाटर है फाइनली चॉप्ड। ये उड़द की दाल है तड़के के लिए। यहाँ पर 4-5 काजू लिए हुए हैं, 10-12 मूंगफली है, 1 टीस्पून घी है, राई है, lime juice है। सबसे पहले हमें फ्लेम ऑन करने के बाद बड़ी फ्लेम पे हमें 1 टीस्पून घी डालना है। जब घी अच्छे से मेल्ट हो जाएगा तो इसमें हमें हमारे जो मूंगफली है वो डालनी पड़ेगी, क्योंकि ये कच्ची मूंगफली है तो इसे हमें फ्राई करके लेना है। पहले मूंगफली डालेंगे, उसे अच्छे से फ्राई करके लेंगे, क्योंकि मूंगफली फ्राई होने को थोड़ा टाइम लगता है। जब ये अच्छे से फ्राई हो जाएगी, थोड़ा कलर चेंज होएगा, तो इसमें हम अपने काजू डालेंगे, क्योंकि काजू बहुत जल्दी कलर चेंज कर लेते हैं और बहुत जल्दी फ्राई हो जाते हैं। बिल्कुल इसका कलर चेंज होते ही साथ हमें इसे निकाल के साइड में रखना पड़ेगा, ताकि ये जले नहीं और इस बहुत ज़्यादा डार्क कलर ना आए। तो इसे हम निकालेंगे और इसको हम साइड में रखेंगे। मूंगफली और काजू को साइड में रखने के बाद बड़ी फ्लेम पे हमें वापस 1 टीस्पून घी डालना है। घी मेल्ट होगा तो उसमें हम उड़द की दाल डालेंगे, जो तड़का, जिससे उड़द की दाल का तड़का देना है। इसका फ्लेवर उपमा में बहुत मस्त और टेस्टी और yummy लगता है। जब ये उड़द की दाल अच्छे से फ्राई हो जाएगी और इसका कलर चेंज होगा तो इसमें हमें राई डालनी है। राई के बाद हमें देखना है कि राई भी स्प्लटर होने लगेगी। फिर इसमें हमें हमारी हरी मिर्ची, जो फाइनली चॉप्ड हरी मिर्ची है, हमें वो डालनी है। हरी मिर्ची थोड़ी तड़कने लगेगी, स्प्लटर होने लगेगी, तो हमें उसमें हमारा प्याज जो बारीक बारीक चॉप किया हुआ onion है वो डालना पड़ेगा और उसे लाइट पिंक होने तक अच्छे से हमें onion को फ्राई करना पड़ेगा।
onion को अच्छे से सौटे कर ले, फ्राई कर दे, लेकिन हमें गहरा नहीं करना है। हमें onion को सिर्फ लाइट पिंक होने तक हमें उसे अच्छे से फ्राई करना है, सॉफ्ट करके लेना है। इसके बाद हम जब onion थोड़ा सॉफ्ट हो जाए, हमें कड़ी पत्ता डालना है। कड़ी पत्ता उपमे में बहुत टेस्टी लगता है। फिर फाइनली चॉप टमाटर डालेंगे और टमेटोज़ को अच्छे से इसमें पका के लेंगे ताकि टमेटोज़ को हमें अच्छा सॉफ्ट और एकदम मशी करना है। और मशी करने के लिए हमें इसमें थोड़ा सा सॉल्ट डालना पड़ेगा। जब टमेटोज़ थोड़े सॉफ्ट होते हैं हम सॉल्ट डालते हैं। सॉल्ट टमेटोज़ के साथ डालना इसलिए अच्छा होता है कि टमेटोज़ जल्दी मशी हो जाते हैं, बहुत जल्दी गल जाते हैं और सॉफ्ट हो जाते हैं सॉल्ट डाल के। और ज़्यादा उसे अच्छे से गलाने के लिए हमें इसमें पानी डालना पड़ेगा। पानी हमें एक मग डालना पड़ेगा, यानी एक कप। और एक हमने आधा कप रवा लिया था तो पानी हमेशा उसका डबल होता है, तो इसलिए ½ कप रवे को वन कप पानी डालना पड़ेगा और उसे अच्छे से उबाल के लेना पड़ेगा। पानी को जब अच्छे से उबाल आता है तो हमें इसमें रवा डालना पड़ता है और रवे को अच्छे से जल्दी जल्दी चलाना पड़ता है ताकि इसमें लम्स ना आए। suji डालते ही साथ हमें हाथ बहुत जल्दी जल्दी चलाना है ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्स फॉर्म ना हो। suji पानी सोख कर लेती है, इसलिए जल्दी ये पानी सूख जाता है। जब पानी थोड़ा सा सूख जाता है तो हमें फ्लेम स्लो करनी है और हमें लिड लगाना है। दो मिनट हमने इसे दम पे रखा था और जब हमने लिड खोल दिए, बहुत अच्छा सॉफ्ट सॉफ्ट उपमा रेडी हो गया है। अभी इसमें हमें हाफ lime juice डालना है और देखिए बहुत अच्छा सॉफ्ट स्मूथ बहुत अच्छा उपमा रेडी हुआ है। इसे हम थोड़े से अभी हरी धनिया डालेंगे ताकि ये इसमें और थोड़ा अच्छा फ्लेवर आ जाए। हर चीज़ जो इसमें डाली गई है इसमें और धनिया भी डालें, उसे टेस्ट और कलरफुल दोनों मिलके एक बहुत yummy और फुल ऑफ टेस्ट वाला उपमा रेडी हुआ है। इसमें हमारे यहाँ जो काजू और मूंगफली जो फ्राई करके रखे थे वो इसमें डालेंगे तो बहुत एक हेल्दी सा उपमा रेडी हुआ है। चलिए अभी इसे हम सर्व करते हैं। बहुत अच्छा सॉफ्ट स्मूथ और yummy उपमा रेडी हुआ है, जो बनाइए और घर में सबको हेल्दी हेल्दी खिलाइए। फ्रेंड्स, अब हम suji के दूसरे नाश्ते पे जाते हैं और जो suji mango halwa है उसके Ingredients देख लेते हैं। यहाँ पर आधा कप suji है, एक मैंगो की प्यूरी है, आधा कप शुगर है और आधा कप दूध है। यहाँ पर तीन टेबलस्पून घी है, पाँच छः इलायची कूटी हुई है और थोड़े से दूध में जाफ़रान स्ट्रैंड्स है और ये हेल्दी हेल्दी बादाम है। सबसे पहले बड़ी फ्लेम पे हमें घी डालना है। थ्री टेबलस्पून घी लिए हैं क्योंकि ये हलवा है और हलवे में घी तो हमेशा ज़्यादा ही लगता है। तीन टेबलस्पून घी डालेंगे, उसे थोड़ा मेल्ट करेंगे। जब मेल्ट हो जाएगा घी तो उसमें हम हमारा suji डालेंगे। घी में suji को अच्छे से भून के लेना है ताकि उसमें घी का फ्लेवर, जायका पूरा suji में आ जाए। suji डालने के बाद इसे अच्छे से भून लीजिए ताकि ऊपर नीचे अच्छे से suji का कलर चेंज हो जाएगा घी में और सारे घी का फ्लेवर suji में आ जाएगा। और हलवे में हमेशा फ्रेंड्स घी थोड़ा ज़्यादा ही लगता है। इसे अच्छे से भून के लेंगे और फिर हमें इसमें दूध डालना है। दूध स्लोली स्लोली डालिए क्योंकि दूध कभी-कभी उछलता है। suji हमेशा पानी और मिल्क सोक कर लेती है, इसीलिए अच्छे से जल्दी जल्दी हाथ चलाते रहना है। जब मिल्क जो अच्छे से सोक कर लिया है, फिर उसके बाद हमें मैंगो की वन मैंगो की प्यूरी है वो डालनी है। प्यूरी डालने के बाद इसे अच्छे से सब ओर से अच्छे से घुमा लीजिए, चला लीजिए ताकि पूरे मैंगो का फ्लेवर इस suji में आ जाए। देखिए बहुत अच्छे से स्मूथ और सॉफ्ट suji बन गई है। जब इसे चलाने के बाद अब इसमें हमें डालना है हमारा जो जाफ़रानी दूध थोड़ा सा रखा था वो डालना है, ताकि मैंगो और जाफ़रान जो मिल्क है इसका जो फ्लेवर एक दूसरे के साथ बहुत अच्छा मिल जाता है, बहुत अच्छे से मिल मिल जाता है और इसका जायका बहुत अच्छा फ्लेवर हो जाता है। देखिए इसकी स्मूथनेस बहुत अच्छी आई है। अब इसमें हमें शुगर डालना है और शुगर डालने के बाद शुगर मेल्ट होने के लिए हमें इसे एक दो बार घुमाने के बाद इस पर लिड लगाना है ताकि शुगर अच्छे से सिम पे रखने के बाद इसे जब लिड लगाएंगे तो ये अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। दो मिनट हम दम पे रखने के बाद लिड खोलेंगे। देखिए सारा घी साइड से निकल आया है। इसका यही मतलब है कि हमारा हलवा बिल्कुल रेडी हो गया है। देखिए कितनी स्मूथ ये हलवा बना है, बहुत स्मूथ, एकदम मखमली हलवा बन गया है। इसमें हम इलायची डालेंगे, इलायची पाउडर, ताकि इलायची का फ्लेवर भी हलवे में बहुत अच्छा लगता है। इसे चारों ओर से घुमाएंगे ताकि इलायची का फ्लेवर इसमें ब्लेंड हो जाए और बहुत अच्छा, अच्छा सा हलवा रेडी हो जाए।
बहुत अच्छा सा हलवा रेडी हो गया है। अब बस इसमें थोड़े से हमारे जो बादाम है, हेल्दी हेल्दी बादाम, वो डालेंगे और एक मखमली हलवा, स्मूथ वाला हलवा रेडी हुआ है। जिस तरफ से हम इसे घुमाएंगे वैसा बन रहा है। बहुत अच्छा हलवा रेडी हो गया है। चलिए अब हम इसे सर्व करते हैं। चलिए अब हम इसे सर्व करते हैं। देखिए इसकी स्मूथनेस और सॉफ्टनेस कितना yummy और कितना टेम्पटिंग और अट्रैक्टिव हलवा बना है। suji mango halwa बहुत yummy और अच्छा बना है। आप ज़रूर बनाइए और इसे एक बार ट्राई कीजिए। फ्रेंड्स, आपको ये suji के रेसिपीज़ कैसे लगे ये फीडबैक देके ज़रूर बताइएगा और एक लाइक तो बनता ही है। अगर चैनल पे नए हो तो subscribe कीजिए, bell icon ज़रूर दबाइए। Take very good care of yourself. Thank you and bye bye till the next video.